जय हिंद साथियों, नमस्कार। आज हम फिर से एक नए टॉपिक के साथ आप सभी लोगों के बीच में उपस्थित हुआ हूं। सम्मानित साथियों, आज है का जो हमारा टॉपिक है, जो मुद्दा है आज का, आज का हमारा टॉपिक है agariya janjati के संबंध में कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ, agariya janjati की आ, कुछ विशेषताएं, agariya janjati facts. आज हम agariya janjati की कुछ प्रमुख जानकारियों पर हम चर्चा करेंगे। तो सम्मानित साथियों, मैं हूं दशरथ agariya और आप देख रहे हैं agariya samaj sangathan bharat के यूट्यूब चैनल को। सम्मानित साथियों, आ, आप सभी जानते हैं कि इस चैनल पर हम agariya janjati से संबंधित जानकारियां, लौह प्रगलक agariya janjati भारत फाउंडेशन की समस्त गतिविधियां एवं अन्य अच्छे कुछ सामाजिक मोटिवेशन विचारधाराएं आप लोग के लिए लाते रहता हूं। सम्मानित साथियों, मैं हर बार की तरह यही कहना चाहूँगा कि यदि आप अभी इस चैनल से नहीं जुड़े हैं तो तत्काल चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए और यदि वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट ज़रूर करिए, क्योंकि ये जो जानकारी है सम्मानित साथियों, ये कोई अंतिम जानकारी नहीं है। इसमें आप अपने सुझाव, आप अपने कमेंट ज़रूर दीजिए और एक नई जानकारी जिससे हमको भी मिल सके। तो सम्मानित साथियों, चलिए हम शुरू करते हैं। agariya janjati facts यानी agariya janjati की कुछ प्रमुख जानकारियों पर हम आज चर्चा करने जा रहे हैं। तो साथियों, सबसे पहले बात तो agariya janjati मुख्य रूप से मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार के और अन्य कुछ दो चार राज्यों में पाई जाती है। लगभग आठ राज्यों में, जहाँ तक मेरे को जानकारी है, आठ राज्यों में पाई जाती है। तो आज हम agariya janjati के संबंध में रोचक जानकारी यानी रोचक तथ्य agariya janjati के फैक्ट्स पर आज बात करेंगे। तो इसमें पहला फैक्ट्स जो मैंने निकाला है साथियों, ये आप स्क्रीन पर भी आप देख पा रहे हैं कि पहला agariya janjati नाम शब्द की उत्पत्ति जो है अगर शब्द से हुआ है, जिसका अर्थ है लोहा या धातु। ठीक है, यह agariya janjati के पारंपरिक काम से जुड़ा हुआ है, जो लोहे का निर्माण करना जिससे जुड़ा हुआ है। यानी agariya janjati का जो नाम है वो अगर शब्द से आया है, जिसका अर्थ है लोहा या धातु, जो उनके पारंपरिक व्यवसाय, लोहे का जो उनका व्यवसाय है, लोहे पर जो काम करना है, लोहा गलाना है, उससे जुड़ा हुआ है। ठीक है, अगला है agariya janjati की आबादी की हम बात करते हैं। दूसरा फैक्ट जो है, जहाँ तक मेरे को जानकारी है, और ये मैं लगभग एक आंकड़े में बता रहा हूँ, ये कोई फैक्ट्स जानकारी नहीं है, कम या ज़्यादा हो सकता है। तो मेरे जानकारी के अनुसार agariya janjati की आबादी लगभग लगभग दो लाख है, जो भारत की जनजातियों में से एक महत्वपूर्ण समूह है, महत्वपूर्ण जनजाति समूह है। agariya janjati अन्य समुदाय, अन्य जनजातियों में एक agariya janjati बहुत ही महत्वपूर्ण जनजाति है, बहुत ही महत्वपूर्ण जनजाति है। कैसे महत्वपूर्ण जनजाति है? क्योंकि आप जानते हैं agariya janjati जो है सर्वप्रथम लोहे का लोहे का निर्माण करने वाला, यानी लोहे को बनाने वाला, लौह अयस्क को पहचान कर लोहा बनाकर इस दुनिया, इस पृथ्वी को देने वाला एक वैज्ञानिक जनजाति है, जिसने इस आ, आ, संस्कृति को जन्म दिया, लोहा बनाने की संस्कृति को जन्म दिया। ये वो जनजाति है, इसलिए ये अन्य कई जनजातियों में एक प्रमुख जनजाति agariya janjati मानी जाती है। अगला बात करते हैं नंबर तीन पर, agariya janjati की भाषा है जो एक द्रविड़ भाषा होती है। द्रविड़ भाषा साथियों, पुराने प्राचीन काल में आप द्रविड़ के बारे में गूगल में सर्च करिएगा, वो आपको ज़रूर मिल जाएगा। मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना चाहता, लेकिन agariya janjati की भाषा जो मानी जाती है वो द्रविड़ द्रविड़ भाषा मानी जाती है। ठीक है, नंबर चौथा है, agariya janjati का मुख्य व्यवसाय लोहे की ढलाई, लौह अयस्क से लोहा लोहा बनाना है, और साथ में कृषि का भी कार्य थोड़ा बहुत करते हैं, क्योंकि agariya janjati का मुख्य व्यवसाय जो है लोहे पर काम करना है। वो लौह अयस्क को जंगल से लाते हैं, उस लौह अयस्क को अपनी भट्टी पर में पारंपरिक रूप से पिघलाते हैं और लोहे का निर्माण करते हैं, जिससे वे लोहे के औजार बनाना, उनकी जीवन शैली, अर्थव्यवस्था जिस पर जिन जिससे उनकी चलती है। लेकिन यदि हम कृषि की बात करें तो agariya janjati जंगलों में निवास करने वाले पूर्व प्राचीन काल से है ना, उनके पास ना तो ज़मीन ना रहने का कोई विशेष जगह, इसलिए उनके पास ज़मीन ज़्यादा ज़मीन तो नहीं मिलता है, लेकिन ज, ज, जितने में भी है थोड़ा बहुत खेती भी वो करते हैं। ठीक है, अब अगला है agariya janjati की संस्कृति में और क्या शामिल है। agariya janjati की संस्कृति में नृत्य जैसे सुआ नृत्य है, कर्मा है, ये शामिल है जो agariya janjati करते हैं। सुआ नृत्य हो गया, पड़की हो गया, कर्मा हो गया, ये agariya janjati के प्रमुख नृत्य माने जाते हैं, जिनमें इनको काफ़ी रुचि होती है। ठीक है, अगला है agariya janjati के लोग लोग अपने पारंपरिक त्यौहार, इनका एक पारंपरिक त्यौहार त्यौहार है जिसे सरहुल कहा जाता है और कर्मा को मानते हैं। सरहुल, कर्मा और ये हरियाली अमावस्या, इसको भी agariya janjati विशेष प्राथमिकता देते हैं। ठीक है, अगला है agariya janjati के समुदाय जो है अपने सामाजिक व्यवस्था और अपने धार्मिक संगठनों, अपने रीति रिवाज, अपने परंपरा को बहुत ही महत्व देते हैं, काफ़ी ज़्यादा मानते हैं। अगला है agariya janjati के लोग शिक्षा स्वास्थ्य के क्षेत्र में प्रगति कर रहे हैं, लेकिन अभी भी कई चुनौतियों का सामना कर रहे हैं। साथियों, agariya janjati आज के इस आधुनिक समाज में, जहां आज हर समाज बेहतर तरक्की कर रहा है, आगे जा रहा है, शिक्षा के क्षेत्र में हो, व्यवसाय के क्षेत्र में हो, अन्य क्षेत्र में हो, लेकिन फिर भी आज agariya janjati आज की आधुनिक परिवेश में भी काफ़ी स्ट्रगल कर रहा है।
आज भी शिक्षा में वो स्तर नहीं मिलेगा। यदि मध्य प्रदेश शासन चाहे या कि छत्तीसगढ़ सरकार या भारत सरकार या यूपी सरकार, कोई भी सरकार वो agariya janjati का सर्वे लेते हैं तो वो पाएंगे कि agariya janjati वास्तव में बहुत पिछड़ी जनजाति है, व्यवसाय के क्षेत्र में हो चाहे शिक्षा के क्षेत्र में हो, लेकिन फिर भी वो धीरे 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 अभी अपने विकास कर रहे हैं। अभी सरकार और अन्य समाजों की अत्यधिक सहायता की आवश्यकता agariya janjati की है। तो agariya janjati के लोग शिक्षा और स्वास्थ्य के क्षेत्र में प्रगति कर रहे हैं, लेकिन अभी भी कई चुनौतियों का सामना करना उनको पड़ रहा है और करते ही जा रहे हैं। तो साथियों, आज का जो हमारा टॉपिक रहा है agariya janjati के फैक्ट्स के बारे में, agariya janjati से जुड़े कुछ रोचक तथ्य के बारे में, तो उम्मीद है ये जानकारी आपको पसंद आई होगी और यदि पसंद आई होगी तो कृपया एक लाइक कर दीजिए, कमेंट करिए और हमको बताइए कि और इसमें क्या जोड़ा जा सकता है और या कि क्या इसमें घटाया जा सकता है। तो इस तरीके से साथियों, चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत, सभी को नमस्कार।